हेलो दोस्तो नमस्काल स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में आपके अपने यूटूब चैनल डिजिटल राइस्थान पर दोस्तो आप सभी ने काफी टाइम से देखा होगा आप मार्केट में सोसल मीडिया पर देख रहे होंगे एक योजना चल रही है गवर्मेंट के साइड से पीएम विशु कर्मा नाम से जो की आज कल बहुत ही प्रचली थे तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे इस योजन बने रहना है तभी जाकर आपको पूरी जानकारी डीटेल से समझ में आएगी और आप इसके बारे में अधिक जानकारी ले पाएंगे बिना किसी देरी के चलो दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं दोस्तो पीम विशु कर्मा योजना 17 सितंबर 2023 को प्रदान मंत्री मोधी द्वारा लोंच की गई नई स्कीम है जबकि इसकी गोशना 15 अगस 2023 को ही कर दी गई थी पीम विशु कर्मा का मकसद पारंपरिक कारिगरों और सिल्फ कारों को उनके प्रड़क्ट को सेवाओ को बढ़ाने के लिए साहता प्रदान करना है इस योजना के अंतरगत 18 तरे के कारिगर और सिल्फ कारों को जोड़ा गया है जिनको इसका लाब मिलेगा इसके अंतरगत जिन लोगों को जोड़ा गया है उनके नाम आप स्किन पर देख सकते हैं इसमें लोहार, सुनार, कारपेंटर, दरजी, नाव बनाने वाले, लकडी का काम करने वाले, लोहे का काम करने वाले इन सभी लोगों को जोड़ा गया है इसमें आपको रेजिस्टे आपका यहां पर फोरम भरता है, फोरम भरने के बाद में आपको इनकी साइड से एक कोल आता है, जिसमें आपको ट्रेनिंग के लिए बुलाया जाता है, पांस से साथ दिन की आपकी ट्रेनिंग होती है, जो कि बेसिक में आती है, जिसमें आपको 500 रुपे दिन के हिसाब से सर इसके बाद आपके घर पर एक प्लास्टिक काड आता है और एक सर्टिफिक्ट भी दिया जाता है यह सारा कंप्लिट होने के बाद आपके अकाउंट में 15,000 रुपे टूल किट लेने के लिए डाले जाते हैं जिससे आप अपने वेवसाय को अपने रोजगार को बढ़ा सकें उसके लिए सामान वगेर आप खरीच सकें यह लाब आपको इस योजना के तहत मिलता है इसमें आपको 3 लाग तक का लोन भी मिलता है जिसमें की पहले चरण में आपको 1 लाग तक का लोन मिलेगा 5% ब्याजदर पर जिसको आप चुका देते हैं तो उसके बाद आपको 2 ला लाग तो आपका फोरम भर दिया जाएगा आपका रेच्रेशन कर दिया जाएगा सारा चीज़े आपको डिटेल में समझा दिया जाएगा हमारी सोप का एड्रस private detail वीडियो के discussion में आपको देखने को मिलजाएंगे आप वहां से वी संपर्क कर सकते हैं मने आपको का यड्र झाल झाल